हाई दियर फ्रेंड्स वैसे तो आप WhatsApp status बीना किसी एप के इंस्टाल किये ही अपने फोन से ही किसी का भी status डाउन्रोड कर सकते हैं लेकिन ये ट्रिक आप सभी फोन में नहीं उच कर सकते और वो बहुत ही ज़्यादा लेंदी हो जाता है सो इन इस वीडियो में आपको बताऊंगा किसी का भी status डाउन्रोड करने का बहुत ही जी तरीका जिससे कि ना सिर्फ आप उस status को बहुत ही जी डाउन्रोड कर पाएंगे बलकि अपने सिर्फ एक ही क्लिक पर उस status को डाईट वहाँ से अपने status पर सेट भी कर सकते हैं मैंने सेयर किया है टेग्यान 365 पर ऐसे नजाने कितने वीडियो जो बढ़ाती है आपका knowledge जो बूश्ट कर देती हैं आपकी skills किसी भी app को चलाने में प्लेलिस्ट में कवर किये हैं WhatsApp के ऐसे रोचक ट्रिक्स जो पूरी तरह से बदल कर रख देंगी आपके WhatsApp चलाने के अंताश को जिसकी लिंक मैंने उपर आई बटन में दे रखी हैं आप उस पर टैप करके वो वीडियो देख सकते हैं तो चलिए अब हम अपनी टॉपिक पर रखेंगे और यही वाला एप इंस्टाल करेंगे बिकॉज मैंने इस्टेटर्स डाउनलूड करने के लिए और भी कई सारे एप इंस्टाल किये लेकिन इसमें इस्टेटर्स डाउनलूड करना बहुत ही सिंपल है और इसमें दूसरों की तुल्णा में एड्स भी कमाती है अब इस आप को ओपिन करेंगे पर्मीशन्स को अलाउग करेंगे अब इस आप के तुरू इस्टेटर्स डाउनलूड करने के लिए सबसे पहले आपको वाट्स अप पर वो इस्टेटर्स वाच करना होगा जो आपको डाउनलूड करना है ओके पर टैप करेंगे और अब WhatsApp पर जाएंगे और उस इस्टेटस को थोड़ा सा टाइम वाच करेंगे जिसे आपको डाउनलोड करना है इसके बाद फिर से ये एप को ओपिन करेंगे इसके बाद इस एप को फिर से ओपिन करेंगे और यहाँ पर आपने जो इस्टेटस वाच किया था ये सो होने लगा है इस पर टाइप करेंगे और अब यहाँ पर आप डाउनलोड के आप्शन पर टाइप करके डाइक डाउनलोड भी कर सकते हैं इस इस्टेटस को और share के option पे सिर्फ आपका एक click और यह status आपके whatsapp पर direct share हो जाएगा कहीं आप ऐसे ही छोटे छोटे लेकिन बहुत ही महतुपूर वीडियो मिस ना कर दे इसलिए टेग्यान 365 को तुरंथ ही subscribe कीजिए और हाँ यदि आपके पास है कोई ऐसा टॉपिक जिसे आप चाहते हैं कि हम अपने आने वाली वीडियो में उसे कवर करें तो हमें इस वीडियो में कमेंट कीजिए